हेलो एवरिवान, वेलकम बैक तो मैं चानल, आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ हल्दी लड्डू की रेसिपी, इसमें हमने कोई भी ग्रेन आड नहीं किया है तो आप इन्हें फास्ट में भी खा सकते हैं और अगर आप वरकाउट करते हैं तो पोस्ट या प्री वरकाउ उसमें पादाम को ड्राय रोस्ट करेंगे, ग्यास का फ्लेम मीडियम पे ही रखें, एक मिनट भूनने के बाद आप इसमें आड करीं काजू और फिर से भून लेंगे एक मिनट के लिए, तो हलका सा एरोमा आने लगेगा, तब तक ही आपको इन्हें भूनना है, बहुत सद इसके बाद आप गैस पन कर दें और इसमें आड करेंगे कोकोनट पाउडर, कोकोनट पाउडर को इसमें मिक्स कर दीजिए, बस उसे भूनने की ज़रुरत नहीं है, पैन और बाकी चीज़े अल्रेडी गरम हैं, तो वो हलका सा गरम अपने आप ही हो जाएगा, फिर इन सभ पाउड़ी चीज़ों को मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर लीजिए, और फिर सेम मिक्सर में हम पीसेंगे खजूर, ये बिना सीट वाले खजूर आपको यूज करने हैं, और इनको पीस कर भें, इनका एक पेस टाइप का आपको बना लेना है, फिर इस खजूर पेस्ट को आप मिक्सिंग बोल में आड़ कर दीजिए, और इन सभी चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है, इस स्टेज पे आप स्वीटनेस के लिए चेक कर लीजिए, अगर आपको मीठा कम लगता है, तो आप खजूर और पीस कर इसमें आड़ कर सकते हैं, तो दे बिक्रा बिक्रा रहे और कट्था नहीं हों, तो आप इसमें और घजूर अड़ करिए, तो फिर जिस भी साइज के आपको लड़ू बनाने हैं, उतना ही आप इसका पोर्शन लीजिए और इनको लड़ू की शेप में बांध लीजिए, फिर इस लड़ू को हम रोल करेंगे कोकोनट पाउडर में इसे और प्रेजेंटेबल बनाने के लिए, आप चाहे तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ओप्शनल है, इससे इसके टेस्ट में कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो हमारे हेल्दी और डिलीशियस लड़ू एकदम रेड़ी हैं, आप इ वे टोब सहरू հिलीशियस, वे खड़े हैं, आप ए तो हमारे हेbrand आते ही होग nhiêu आप है, ये लड़ी हैं, आप आप नहीं तो हमारे हैं।